Hello friends, welcome back to Deep Rasoi. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ मटर की खीर in Hindi. Friends, easy to make recipe है, आप भी इसे घर पे आसानी से बना सकते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। बट फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं मटर की खीर। मटर की खीर को बनाना बहुत ही इजी है और आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। हमने यहाँ पे करीबन 200 ग्राम मटर ली है, जिसको कि हम मिक्सी में थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। हमने यहाँ पे साथ ही एक किलो दूध लिया है, यानी मिल्क लिया है, जिसको कि हम अच्छी तरीके से उबाल के करीबन इसे आधा किलो के होने तक इसे उबाल के तैयार कर लेंगे। साथ ही फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक बाउल शुगर ली है, आधा चम्मच हमने यहाँ पे इलायची पाउडर लिया है। आप चाहें तो इलायची पाउडर को घर पे भी तैयार कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से इलायची पाउडर आप घर पे तैयार हो जाता है और इससे जो हमारी खीर का टेस्ट है दोगुना हो जाता है। साथ ही हमने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स यूज़ किए हैं, कुछ काजू यूज काजू यूज़ किए हैं, बादाम यूज़ किए हैं, कुछ किशमिश यूज़ किए हैं, जिनको कि हमने चॉप करके तैयार कर लिया है। साथ ही फ्रेंड्स यूज़ करेंगे चार चम्मच घी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं मटर की खीर। सबसे पहले हम मटर को मिक्सर ग्राइंडर जार में हल्का सा, यानी थोड़ा दरदरा सा इसको पीस लेंगे। इस इस तरीके से फ्रेंड्स हमने मटर को दरदरा दरदरा सा पीस के तैयार कर लिया है। तो बनाना स्टार्ट करते हैं मटर खीर रेसिपी। सबसे पहले फ्रेंड्स हमने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई को हमने अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। उस पर हम तीन बड़े चम्मच हमने यहाँ पे घी को गर्म कर लेना है। घी हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है, तो उसमें हम जो हम मटर हमने दरदरी पीस के रखी थी उसको हम इसमें डाल के भून लेंगे। अब मटर को हमें अच्छी से चार से पाँच मिनट के लिए इसे भून लेना है और गैस के फ्लेम को हमने यहाँ पे मीडियम रखना है, ताकि जो हमारी मटर है जले नहीं और अच्छी तरीके से भून के तैयार हो जाए।
इस तरीके से फ्रेंड्स हमने मटर को करीबन चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून के रख लिया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से जो फ्रेंड्स हमारे खीर का टेस्ट है बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही टेस्टी आता है। करीबन एक मिनट के लिए इसे भी हमें अच्छी तरीके से भून के तैयार कर लेना है। तो अब इसमें हम मिलाएँगे मिल्क। इस तरीके से फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इसमें दूध को ऐड कर दिया है। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे जब तक कि हमारा ये दूध है इसमें अच्छी तरीके से थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए तब तक इसे हम पकाएँगे। और इसे बीच-बीच में हमें चलाते ज़रूर रहना है और ध्यान रखना है कि हमारा दूध जो है उबाल ना जा आ पाए, इसलिए इसे बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे और जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए तब तक इसे पकाएँगे। फ्रेंड्स दूध में हमारा उबाल आने लग गया है, हल्का सा गाढ़ा भी होने लग गया है, तो इसे बीच-बीच में चलाते रहें और जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए तब तक इसे पकाते रहेंगे। फ्रेंड्स खीर को हम चेक कर लेते हैं, इसमें दूध काफ़ी हद तक सूख चुका है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे शुगर। शुगर को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज करें। मैं यहाँ पे करीबन एक बाउल से थोड़ा सा कम शुगर यूज कर रहा हूँ। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छी तरीके से और इसे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए और पकाएंगे। फ्रेंड्स मटर की खीर हमारी बनने में टाइम ज़रूर लेती है, लेकिन फ्रेंड्स खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसे फ्रिज में रख के ठंडी खीर भी यूज़ कर सकते हैं, उससे इसका जो टेस्ट होता है और भी लाजवाब होता है, बहुत ही टेस्टी आता है। अब इसे हम करीबन पाँच से सात मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। फ्रेंड्स हमारी मटर की खीर बनके तैयार हो चुकी है। तो इसमें हम ऐड करेंगे अब ड्राई फ्रूट्स। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से और एक मिनट के लिए करीबन इसे पका लेंगे। फ्रेंड्स मटर की खीर बनके तैयार हो चुकी है, हमारी परफेक्ट तरीके से बनी है। तो इसे एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, हमारी मटर की खीर बन के तैयार हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। हमने इसे चेक कर लिया है। आप इसे हॉट हॉट्स भी सर्व कर सकते हैं। आप इसे फ्रीजर में रख के ठंडी खीर भी यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और मेरी बाकी रेसिपी को देखने के लिए दिए हुए लिंक पे क्लिक ज़रूर करें। Thank you for your watching.